हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि अगर आप Instagram अकाउंट यूज़ करते हैं तो आपको जो है Login activity सेटिंग के बारे में पता ज़रूर होना चाहिए। तो ये सेटिंग जो है किस तरीके से काम करती है मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप अपना Instagram ऐप ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं अपना Instagram ऐप ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो है वीडियो को पूरा आखिर तक ध्यान से ज़रूर देखिएगा। तो सबसे सबसे नीचे आपको जो है प्रोफाइल पिक्चर पर अपनी सेलेक्ट करना है। इसके बाद जो है अगले पेज में आपको थ्री लाइन का ये सबसे ऊपर ऑप्शन दिखता है, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर जो है ये सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, सेटिंग पे आप टैप कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर जो है नीचे की साइड में सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, सिक्योरिटी पे टैप कीजिए। इसके बाद आपको जो है यहाँ पर ये Login activity मिलती है ऑप्शन, इसे आपको टैप करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे कि मेरा जो है ये एक्टिवेट नाउ, ठीक है, ये सिलीगुड़ी में मेरा एक्टिवेट नाउ, यानी कि ये जो मेरा मोबाइल फ़ोन है ये मेरा सिलीगुड़ी में अभी एक्टिवेट है, ठीक है, अभी मेरा मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये सिलीगुड़ी स्टेट में मैं अभी इस वक्त हूँ और ये मेरा एक्टिवेट नाउ बता रहा है। और ये नीचे की साइड में जो है ये माइक्रोमैक्स जो है ये दूसरा मोबाइल फ़ोन दिखा रहा है, तो जबकि ये मेरा मोबाइल फ़ोन नहीं है, ठीक है। तो ये जो सिलीगुड़ी में एक्टिवेट नाउ के ठीक सामने मोटोरोला मोटो जी एट, ठीक है, मोटोरोला मोटो जी एट का ये फ़ोन है, मैं आपको इसे दिखा देता हूँ। इसके ठीक सामने आप जो है ये थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करेंगे तो यहाँ पर ये देख पाएंगे कि Moto G eight power light, ठीक है। तो मैं इसे जो है कवर एक बार जो है रिमूव करके आपको दिखा देता हूँ। तो मेरा ये जो है आप देख पाएंगे कि ये मोटोरोला मोटो जी एट का मेरा पावर लाइट का मोबाइल फ़ोन है। तो यहाँ पर ये इसकी सही लोकेशन मेरे को बता रहा है, ठीक है, मेरे Instagram अकाउंट की, ठीक है। और यहाँ पर जो है ये जो दूसरा है ये आसनसोल, पता नहीं ये कौन सा ये जगह बता रहा है, ये जो है किसी ने मेरा अकाउंट जो है ये लॉगिन कर रखा है। आप ये देख सकते हैं किसी ने जो है लॉगिन किया है। और यहाँ पर ये टाइमिंग वगैरह भी लिखी हुई आ जाती है कि 10 मिनट एगो, यानी कि 10 मिनट पहले ही ये अकाउंट मेरा किसी ने लॉगिन किया है, ठीक है। और यहाँ पर अगर आपको जो है वन मंथ या टू मंथ या फिर वन ईयर भी दिखाई दे सकता है जब भी लॉगिन किया हुआ होगा। और उसके नीचे जो है मॉडल नंबर मोबाइल का दिखाई देगा, जैसे कि यहाँ पर ये Micromax E six five two three यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। तो ये मेरा माइक्रोमैक्स का फ़ोन नहीं है, मेरा तो Motorola Moto G eight power light का फ़ोन है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर जो है अगर किसी ने अपने सिस्टम यानी कि कंप्यूटर लैपटॉप में अगर यूज़ कर रखा है, ठीक है, आपका Instagram अकाउंट लॉगिन कर रखा है, तो उसका डिवाइस नेम यहाँ पर लिखा हुआ ज़रूर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अगर आपको आपके डिवाइस के अलावा यानी कि आपके मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर के अलावा जहाँ भी आपने अपना Instagram अकाउंट लॉगिन कर रखा है, अगर उसके अलावा उस नाम के अलावा अगर कोई दूसरा डिवाइस का नेम अगर आपको दिखाई देता है तो उसे आप जो है लॉग आउट ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर जो है जैसे कि ये आप देख सकते हैं कि माइक्रोमैक्स है, ये मेरा कोई भी मोबाइल फ़ोन नहीं है, ना ही मेरे किसी फ्रेंड या फैमिली मेम्बर के पास, किसी के पास नहीं है। तो यहाँ पर जो है आप इसे फटाफट से जो है लॉग आउट कर दीजिएगा, ठीक है। ये थ्री डॉट का ऑप्शन आप दबाइएगा इस तरीके से और यहाँ पर ये सबसे नीचे लॉग आउट का ऑप्शन है, इसे आप लॉग आउट कर दीजिए। इसके बाद होगा क्या कि मैं आपको बताता हूँ, इसे आप ओके कर दीजिए, इसे आप ओके कर दीजिए, ये लॉग आउट हो जाएगा, यहाँ से हट चुका है। और आपको जल्दी से करना क्या है कि आपको जो है अपना पासवर्ड यहाँ पर इसी Login activity के ऊपर ये पासवर्ड का ऑप्शन है, इसे आपको पासवर्ड पे टैप करना और अपना पासवर्ड Instagram अकाउंट का जल्दी से चेंज कर लेना है, ठीक है। तो अगर आपको आपका पासवर्ड पता नहीं है तो आप पहले जो है अपने पासवर्ड को फॉरवर्ड करके आप उसे सेट कर लीजिएगा, फिर इसके बाद जो है आप उसे दूसरे डिवाइस यानी कि जो अननोन डिवाइस होगा उसे आप लॉग आउट कीजिएगा, फिर दोबारा से आप जो अपना पासवर्ड चेंज करिएगा। ये काम आपको प्रोसेस जो है जल्दी से जल्दी करना है ताकि आपका जो Instagram अकाउंट है वो अननोन पर्सन दोबारा से लॉगिन अपने डिवाइस में ना कर ले, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जो है नया पासवर्ड जो है क्रिएट कर दिया है और यहाँ पर जो है सबसे ऊपर मैंने अपना करंट पासवर्ड डाला था, ठीक है। तो ये जो है पासवर्ड आप अपना ध्यान से और जल्दी से चेंज कर लीजिएगा। इसके बाद आप जो है इसे राइट क्लिक कर लीजिएगा। हो सके तो आप जो है अपने पासवर्ड को में जो है अपना कोई अल्फ़ाबेट का कोई भी लेटर आप यूज़ कर सकते हैं या कोई सिंबल, स्टार, हैशटैग ये वगैरह भी आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि इससे जो है एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट होता है, ठीक है। तो सिर्फ जो है आपको काउंटिंग नहीं रखनी है, थोड़ा सा मिक्स पासवर्ड आप रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए कि लिखा आ रहा है कि create a new password you haven't use before, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं इसे डिसमिस कर देता हूँ और यहाँ पर जो है ये मैं अपना पासवर्ड जो है दोबारा से एक बार एंटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपना पासवर्ड जो है दोबारा से कर लिया क्योंकि वो सेव नहीं हो पा रहा था, क्योंकि जो एक बार आप पासवर्ड यूज़ कर लेते हैं उसे आप दोबारा से एक बार हो सकता है कि आप उसे ना यूज़ कर पाएँ। तो यहाँ पर जो है एक बार मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, यहाँ पर मेरा पासवर्ड चेंज होता है कि नहीं होता है। तो तो यहाँ पर ये मेरा पासवर्ड जो है वो सेव हो चुका है, यानी कि चेंज हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं जो है Login activity पे दोबारा जाता हूँ तो यहाँ पर ये देखिए कि अभी जो है वो माइक्रोमैक्स का यहाँ पे डिवाइस का नेम यहाँ पे लिखा हुआ नहीं दे रहा है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो अगर अननोन डिवाइस अगर आपको नेम यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है आपके Instagram के इस अकाउंट में, ठीक है, इस Login activity में, तो हो सकता है कि आपका जो है, हो सकता है क्या डेफिनेटली कोई ना कोई आपका जो Instagram अकाउंट है वो कोई ना कोई यूज़ कर रहा होगा, ठीक है। तभी इस तरीके से ये Login activity में उसका डिवाइस का नेम ज़रूर आता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है उसे लॉग आउट कर दीजिएगा और जल्दी से अपना पासवर्ड जो है वो चेंज कर लीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक खास जानकारी बता देता हूँ कि आप जो है अपना फ़ोन किसी भी अननोन पर्सन को या फिर किसी भी आ, ऐसे व्यक्ति को मत दीजिएगा, ऐसे पर्सन को मत दीजिएगा जिसके ऊपर आपको जो बिल्कुल भी ट्रस्ट या फिर थोड़ा बहुत ट्रस्ट हो उसको भी मत दीजिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जो है टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, ये जो आप देख रहे हैं टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, इस, इस इसे भी आप जो है ये जो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है इसे भी आप जो है एक बार अपने मोबाइल फ़ोन में सेट कर लीजिएगा। क्योंकि कई बार इससे होता क्या है कि आपका जो अकाउंट का जो नंबर या ईमेल आईडी या फिर पासवर्ड भी अगर किसी अननोन पर्सन को पता चल जाता है तो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन से होता क्या है कि पासवर्ड और नंबर या ईमेल आईडी दोनों ही यूज़ करने के बाद जो है एक ओटीपी आता है आपके मोबाइल फ़ोन पे, ठीक है, और आपके मोबाइल नंबर पे। जब तक आप उस ओटीपी को वेरीफाई नहीं करेंगे, मतलब कि उस पर्सन को नहीं देंगे ओटीपी को, तब तक वो आपका Instagram अकाउंट यूज़ नहीं कर पाएगा, यानी कि लॉगिन नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ये जो है इस सेटिंग को ज़रूर इनेबल करके रखिएगा। अगर आपको ये इनेबल नहीं करना आता है तो मैं आपको आने वाले वीडियो में इसकी जानकारी दे दूंगा, तो मेरा आने वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों I hope कि आपकी इस वीडियो में दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगे तो इस सेटिंग का Login activity का ज़रूर यूज़ करके देखिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा।